नमस्कार दोस्तों, BANKING Exams की प्रिपरेशन करने वाले सभी बच्चों के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज है। एक नया नोटिफिकेशन आ चुका है NIACL, जिसका फुल फॉर्म होता है new India assurance company limited. इसकी AO मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की 300 वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आज जारी हो चुका है। सबसे खास बात है इसकी सैलरी, क्योंकि इसकी सैलरी मोर देन 60,000 होने वाली है। इसके अलावा बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, तो वन बाय वन सभी पॉइंट्स की इंफॉर्मेशन मैं आपको एंड तक देने वाला हूं। एज हो, post, qualification, syllabus, exam pattern, negative marking, जैसे मिनिमम 5 इयर्स इसमें आपको जॉब करना ही होगा, है ना। प्रोबेशन पीरियड है, बॉन्ड इसमें रहेगा, सैलरी है, प्री मेंस, डिस्क्रिप्टिव इंटरव्यू, कैसे अप्लाई करना है, गवर्नमेंट जॉब है या नहीं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में होते हैं। तो इन सभी के आंसर्स मैं आपको दूंगा। मैं खुद L I C double A O रह चुका हूं, तो मैं आपको इसके बारे में अपना अनुभव भी बताऊंगा। साथ ही साथ बैंक से ये वाला जॉब कैसे अलग है और BANKING Exams वाले बच्चों के लिए क्यों ये अच्छा है, इस सभी छोटी-छोटी सभी जो प्रश्न हैं आपके दिमाग में, इन सबके मैं जवाब दूंगा। एंड तक बने रहिएगा और अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं तो आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं बचेगा। कोई भी क्वेश्चन आपके मन में है, एक बार इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए, टोटल इसमें 300 वैकेंसीज हैं। अगर हम सभी को देख लें, S C, S T, OBC, EWS, unreserved, all India level का एग्जाम है, ऑफिसर लेवल का एग्जाम है, तो ऑब्वियसली ओवरऑल यहां पर रहेगा, तो 300 वैकेंसीज इसमें होने वाली है। बाकी चीजें आप, आपने, आपने देख ही ली है। यहां पर इसका जो फॉर्म भरना स्टार्ट होने वाला है वो 1 से 21 सितंबर के बीच में आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अक्टूबर में डेट इसमें नहीं बताई गई है, लेकिन अक्टूबर में आप इसके लिए इसका प्रीलिम्स होने वाला है, प्री एग्जाम जो होगा लगभग एक महीने बाद नवंबर में इसका मेंस होने वाला है। हालांकि इंटरव्यू इसके आप और एक महीने बाद मान लीजिए, मतलब दिसंबर के आसपास इसका इंटरव्यू रहेगा। सबसे पहले प्री होना है, उसके बाद मेंस प्लस डिस्क्रिप्टिव होना है और थर्ड स्टेज इसकी इंटरव्यू है। आगे मैं सभी का आपको पूरा सिस्टम बताने जा रहा हूं। इसका स्पेशल बैच हमारा स्टार्ट हो चुका है, जिसकी फीस ओनली 1499 है। और क्या-क्या रहेगा इस बैच में कंप्लीट हम आपको पढ़ाने वाले हैं। एंड में इसकी इंफॉर्मेशन भी मैं आपको दूंगा। आइए देखिए, सबसे पहले इसमें इन्होंने क्लियर लिखा हुआ है कि टोटल 5 साल का यहां पे आपको आ, सर्विस पीरियड रहेगा। मतलब आपको जो फर्स्ट ज्वाइनिंग आपकी होगी, मान लीजिए आप कहीं भी ऑल इंडिया लेवल का जॉब है, कहीं भी आपको पोस्टिंग मिलती है, जो आपकी फर्स्ट पोस्टिंग रहेगी वहां पे आपको 5 साल तक रहना होगा। 5 साल के पहले कोई ट्रांसफर या ऐसा कुछ वहां पे नहीं होने वाला है। बस यही सब में लिखा हुआ है, आप बस लास्ट की लाइन पढ़ लीजिए, the minimum stay at the initial place of posting will be 5 years, जो मैंने आपसे कहा।
अच्छा, नेक्स्ट प्रोबेशन पीरियड। देखिए, जिन लोगों को नहीं पता है उन्हें बता दूं कि इसमें प्रोबेशन पीरियड वन ईयर का होता है। प्रोबेशन पीरियड का मतलब होता है एक प्रकार का ट्रेनिंग पीरियड, मतलब आपको उस बीच में सिखाया भी जाएगा, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी होंगे, आपको देखा जाएगा कि आप अच्छे से सीख रहे हो नहीं, तो ये सब चीजें होती है। वन ईयर का प्रोबेशन पीरियड है जो इजीली बच्चे इसको पास कर लेते हैं, इसमें कोई समस्या जनरली नहीं आती है, बहुत नॉर्मल प्रोसेस है, कोई समस्या नहीं है। एक प्रकार का आप ऑन जॉब होते हो, कोई डिफरेंस नहीं है, सैलरी है, सब आपको मिलेगा। इसके अलावा बॉन्ड की अगर हम बात करें तो इसमें फोर इयर्स का बॉन्ड है। चार साल के पहले अगर आप जॉब छोड़ते हो तो यहां इन्होंने लिखा है वन ईयर्स ग्रॉस सैलरी, एक साल से एक साल की आपको सैलरी देनी पड़ेगी अगर बिफोर फोर इयर्स आपने जॉब छोड़ा तो। एक साल की सैलरी प्लस पच्चीस हजार रुपए जो आपकी ट्रेनिंग पे खर्चा होगा ये आपको देना रहेगा। चार साल के बाद छोड़ते हो तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन फोर इयर्स इसका बॉन्ड रहेगा, इसका आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। सैलरी डिटेल्स यहां पे है, आप इन शॉर्ट यहां देख सकते हैं, सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ मेट्रोज में, अगर और छोटे शहर हैं तो थोड़ी बहुत कम रहेगी। सुविधाएं आपको सारी मिलनी है। जो बच्चे सोच रहे हैं कि गवर्नमेंट जॉब है या नहीं, तो भाई साहब ये गवर्नमेंट जॉब है, हंड्रेड परसेंट है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। और अगर आप मुझसे पूछोगे sir State Bank of India PO या बाकी से अगर इसको कंपेयर करें तो मैं कहूंगा कई गुना ही अच्छा है, क्योंकि in terms of pressure, in terms of working बहुत स्मूथ है, बहुत आराम है। और बाकी से जॉब हर जगह है, मेहनत हर जगह है, लेकिन अगर हम BANKING सेक्टर से कंपेयर करें तो इंश्योरेंस में जो वर्क प्रेशर है वो कई गुना कम है। तो ये अगर आप बैंक पीओ बनने का सोच रहे हो, बैंक पीओ लेवल का एग्जाम है, आपको अलग से कुछ भी नहीं पढ़ना है, मैथ्स पूरा BANKING पैटर्न है, रीजनिंग वही है, इंग्लिश वही है, करंट अफेयर सब कुछ वही है, पीओ लेवल का पेपर है। लेकिन अगर आप बैंक पीओ और एओ या डबल एओ को चुनते हो तो इंश्योरेंस का administrative officer is much better, कई गुना बेहतरीन डिसीजन आपका ये होगा, इसलिए इस मौके को बिल्कुल हाथ से मत जाने दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सिंपल ग्रेजुएशन है, सिक्सटी परसेंट यहां पर है जनरल कैंडिडेट्स के लिए, और अगर आप S C S T P W D candidates हैं तो 55% मिनिमम परसेंटेज यहां पर चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। आपका जो रिजल्ट है वो 39 2021 के पहले आ जाना चाहिए, अगर उसके बाद आता है तो फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते, इस डेट तक आ जाना चाहिए। चलिए एज की बात करें, मिनिमम एज है 21 इयर्स, मैक्सिमम एज है 30 इयर्स एज ऑन एक चार दो हजार इक्कीस, एक अप्रैल दो हजार इक्कीस के हिसाब से। दूसरी बात, कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन है, एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स का है, ओबीसी के लिए थ्री इयर्स का है, person with benchmark disabilities ten years का है, और फिर पूरी लिस्ट है। अगर आप इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हो या हर प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के अपडेट्स, इससे रिलेटेड क्लासेस, फ्री कोर्सेज से अपडेट रहना चाहते हो तो हमारी टेलीग्राम पर चैनल है, टेलीग्राम पर जाइए, the winners institute search करिए और इससे जुड़ जाइए।
और आप अभी जिस चैनल पर हैं इसको भी सब्सक्राइब करके रखिए। BANKING की हमारी स्पेशल चैनल है WiNNERS BANKING Exams, इस पर लगातार क्लासेस हम देते रहते हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशंस आपको यहाँ पे मिलती रहती हैं। अब बात करते हैं, जैसा मैंने कहा कि सबसे पहले इसमें आपका होना है प्री, प्री के बाद आपका रहेगा मेंस, और मेंस के साथ ही आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर रहेगा, और उसके बाद आपका इंटरव्यू और फिर फाइनल आपका ज्वाइनिंग और सारी चीजें रहेंगी। तो प्री का जो पैटर्न है वो यहां आप देख सकते हैं, इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ्स। 30 क्वेश्चंस इंग्लिश के, 35 35 आपके हो जाएंगे। सेक्शनल टाइमर यहां पर रहेगा, टोटल आपके पास एक घंटे का टाइम रहेगा, नेगेटिव मार्किंग 0.25 की रहेगी। और इसमें यहां और लिखा गया है कि लगभग वैकेंसी के 15 गुना लोगों को मेंस एग्जाम्स के लिए बुलाया जाएगा। Candidate have to qualify in each section by securing passing marks to be decided by the company, और बाकी फिर 15 गुना लोगों को लिया जाएगा। तो सेक्शनल कट ऑफ भी रहेगा, ओवरऑल कट ऑफ भी रहेगा, दोनों चीजें यहाँ पे रहेंगी। जब आप प्री को पास कर जाते हो तो आपको मेंस के लिए बुलाया जाएगा, जो टोटल 200 मार्क्स का रहेगा, ठीक है। और यहां पर आपके पास जो चीजें होनी है, सब्जेक्ट्स वही हैं, maths, reasoning, English, current affairs, है ना, आ, ये चारों सब्जेक्ट्स आपके पास रहेंगे। इंश्योरेंस या इससे रिलेटेड जो बच्चे सोचते हैं कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री है, हमें इंश्योरेंस का नॉलेज नहीं है, so don't worry, insurance related कोई भी क्वेश्चंस या कोई भी चीज आपको नहीं पढ़नी है, वो सब आफ्टर सिलेक्शन आपको सारी चीजें सिखाई जाएंगी। तो यहां पर ये सारे नंबर ऑफ uh, मतलब कितने मार्क्स हैं, लगभग यही क्वेश्चंस हैं आपके, है ना। यहाँ पे इन्होंने इसको हालांकि स्पेशल मेंशन नहीं करा है, ऊपर लिखा है 200 मार्क्स और डिस्क्रिप्टिव 30 का रहेगा। और यहां पर भी सेक्शनल टाइमर आपके पास रहने वाला है, तो टोटल ऑब्जेक्टिव बेस्ड रहेगा मेंस, और इसका मेन वेटेज रहेगा, आपका सिलेक्शन जो है पूरे तरीके से इसी पे डिपेंड रहेगा। सेम डे मेंस होगा, उसी के जस्ट बाद आधे घंटे का डिस्क्रिप्टिव पेपर होना है, और इस डिस्क्रिप्टिव पेपर टोटल 30 मिनट्स का रहेगा। 30 मिनट्स के होने के साथ साथ 30 मार्क्स का भी रहेगा, 10 मार्क्स का लेटर राइटिंग रहेगा और एसे राइटिंग रहेगा 20 मार्क्स का। और आप यहां पे पढ़ सकते हो, each candidate will be required to obtain minimum score, मतलब सेक्शनल कट ऑफ भी है, ओवरऑल कट ऑफ भी रहेगा। डिस्क्रिप्टिव सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके मार्क्स ऐड नहीं होंगे आपके, ये क्वालिफाइंग नेचर का है, मतलब पूरा पूरा खेल जो है आपका मेंस का है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बाकी यहां पे और कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको और पता होना चाहिए। जो मैंने कहा, candidate shall be required to qualify in the descriptive test, marks in the descriptive test will not be counted towards short listing for interview और फाइनल सिलेक्शन। प्री हो या मेंस हो, आपकी नेगेटिव मार्किंग यहां पे रहेगी, और नेगेटिव मार्किंग कितनी है, 1/4 या जिसको हम 0.25 बोलते हैं, ये आपकी रहने वाली है।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका लास्ट फेज जो है वो इंटरव्यू। और जब आप इंटरव्यू, आप भले WiNNERS ऐप पर हमसे कोई कोर्स पढ़े या ना करें, लेकिन हम ऑल इंडिया BANKING Exams के कोई भी इंटरव्यू हो उसकी प्रिपरेशन फ्री कराते हैं। तो अगर आप इसको क्वालिफाई करते हैं तो आप इंटरव्यू के लिए हमसे कांटेक्ट करिएगा, आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट इंटरव्यू की प्रिपरेशन हम कराएंगे। और मैं खुद क्योंकि बहुत सारे BANKING Exams में सिलेक्टेड रहा हूं, एस बी आई पी ओ हो, एल आई सी डबल ए हो, जॉब मैंने की है, तो अच्छा एक्सपीरियंस है इंटरव्यू का भी, वो भी मैं आपके साथ पूरा शेयर करूंगा। पूरी पैनल के साथ हम आपकी प्रिपरेशन कराएंगे। यहां पर इंटरव्यू का और आपका जो एग्जाम्स का रेशो है वो 75 रेशो 25 है, मतलब जो आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन है उसके 75% मार्क्स रहेंगे, 75% वेटेज रहेगा, 25% आपका इंटरव्यू का रहेगा। तो इस आधार पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। बाकी बहुत सारी डिटेल्स है जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, कॉमन चीजें जो हर एग्जाम्स में होती हैं वही यहां पर है, कुछ अलग या नया ऐसा यहां पर नहीं है। आ, इसके लिए जैसा मैंने कहा आपको कि अप्लाई 1 सितंबर से 21 सितंबर के बीच में आपको इसको कर देना है। S C S T P W D candidate है 100 रुपीज, ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए 750 रुपीज का रहेगा। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना रहेगा। ऑनलाइन के लिए आपको कहां जाना है तो new India dot co dot in पे आप जाएंगे, वहां पे आपको करियर्स के पेज में या अलग ही ब्लिंक आपको ये नोटिफिकेशन दिख जाएगा, वहां आप जाएं, अप्लाई करें और आराम से इसका फॉर्म भर के प्रिपरेशन में लग जाएं। तो ये तो सारे वो पॉइंट्स हो गए जो आपके मन में थे। उम्मीद करता हूं सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। कुछ छोटी-छोटी चीजें आपको बता देता हूं। जैसे मैंने कहा कि ये गवर्नमेंट जॉब है, पहली बात बहुत ही शानदार जॉब है। BANKING पीओ, बैंक पीओ या क्लर्क से अगर कंपेयर करें तो ये स्केल 1 ऑफिसर लेवल का जॉब है, बैंक पीओ के इक्विवेलेंट है। सैलरी बहुत अच्छी है, Job Profile बहुत अच्छी है, काम बहुत प्रेशर वाला या टारगेट वाला इसमें नहीं होता है, जनरलिस्ट है। बेसिक जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड वर्क होते हैं, जैसे मैं जब एल आई सी डबल ए ओ था तो जनरली एल आई सी सुनते ही हमें लगता है कि ये पॉलिसी बेचना है टारगेट से, ऐसा नहीं है। जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क होते हैं, टेबल पर बैठकर काम करने वाले जो डिपार्टमेंट्स होते हैं वो काम होते हैं। जनरलिस्ट मतलब वही होता है, इसमें सेल्स या टारगेट जैसा कुछ नहीं होता है। तो आप बिल्कुल मत डरिए, बहुत ही शानदार अच्छा जॉब है, कोई आपको इसमें समस्या किसी प्रकार की नहीं आनी है। रहा सवाल अब इसकी तैयारी कैसे करनी है, तो आप इसकी तैयारी हमारे, हमारे साथ कर सकते हैं। इसका बैच हमने लॉन्च कर दिया है। प्ले स्टोर पे आप जाएंगे, WiNNERS की ऐप डाउनलोड करेंगे और वहां पे आपको कोर्सेज में, पेड कोर्सेज में इसका बैच दिखेगा। Pre plus mains plus interview की कंप्लीट प्रिपरेशन हम आपको करा रहे हैं। मैथ्स हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, करंट अफेयर, सभी कुछ आपको मिलेगा, प्लस उनके नोट्स, टेस्ट, पूरी पीडीएफ्स, क्लासेस आपको मिलनी है, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। तो ये लॉन्च हो चुका है।
और सारी चीज़ इसमें हम आपको कराएंगे। मेरे सारे मैथ्स के लेक्चर्स हों या रीजनिंग का पार्थो सर का हो, इंग्लिश में आपको एक अच्छी चीज़ हम दे रहे हैं कि इंग्लिश आपको हम इसमें लाइव दे रहे हैं। मैथ्स और रीजनिंग रिकॉर्डेड मिलेगा, लेकिन इंग्लिश आपको लाइव मिलेगा। मतलब आप आज परचेस करते हो तो कल से ही आप लाइव इंग्लिश के लेक्चर्स अटेंड कर सकते हो। हालांकि बीच बीच में हम आपको इंटरेक्ट करेंगे, गाइड पूरा आपको करेंगे, सारे टॉक सेशंस रहेंगे, आपको पूरा बताएंगे कैसे प्रिपेयर करना है, जो भी टिप्स है, टेक्निक्स है। हजारों बच्चे WiNNERS की ऐप पर पढ़ रहे हैं और टॉक सेशंस सारी चीजें वहां रेगुलर चलती हैं, तो वो टाइम टू टाइम हम आपको सारी चीजें गाइड करेंगे। करना क्या है, आपको WiNNERS की ऐप पर जाना है, प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और उसके बाद आराम से आप पेड कोर्सेज में जाके इसको कर सकते हैं। बहुत सारे लेक्चर्स हमारे अपलोड हैं, आप WiNNERS की जो हमारी मेन चैनल इस पे देख सकते हैं, BANKING Exams की चैनल है हमारी स्पेशल, मोटिवेशनल चैनल है, जॉब अलर्ट्स है। अगर आपको मेरे मैथ्स के वीडियोस देखना हो, बहुत सारे वीडियोस हमने डाल के रखे हैं। aditya patel winners नाम की हमारी Maths Special Channel है, इस पे आप जा सकते हैं। सिंपल आप आदित्य पटेल भी लिख देंगे तो मेरे मैथ्स के सारे वीडियोस आपको दिखने लगेंगे। और अगर आपने एक बार कोई वीडियो देख लिया तो फिर आप विश्वास नहीं करोगे, लेकिन आप खुद को रोक नहीं पाओगे पूरा चैप्टर, पूरा सिलेबस कंप्लीट करने से। तो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के साथ हम सारी चीजें प्रोवाइड करते हैं, बच्चों का पूरा ध्यान रखते हैं, सिलेक्शन तक पहुंचाने की भरपूर मदद और कोशिश करते हैं। लेकिन आपको हमारे साथ मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप सोचते हैं कि नहीं मेहनत ना करना पड़े, कम मेहनत में अपना काम हो जाए, तो ऐसा नहीं है। मेहनत तो बहुत करनी पड़ेगी, क्योंकि जैसा मुकाम है, जहां आपको पहुंचना है, उस लेवल की मेहनत तो, तो करनी ही पड़ेगी। और WiNNERS में आपको सबसे खास बात यह मिलती है कि हम आपके साथ भरपूर मेहनत करते हैं, बस आपको हमारे साथ मेहनत करनी है, तभी आपको सफलता हम दिला सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो NIACL का AO का जो नोटिफिकेशन है, इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो उसको लेकर बना दूंगा। आप कहेंगे तो सिलेबस को लेकर, कट ऑफ को लेकर भी एक वीडियो हम अलग से बना देंगे, लेकिन आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। जाते जाते लाइक जरूर करिएगा, जितने भी बच्चे इस चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और हमारी WiNNERS की सभी चैनल से आप जुड़ जाइए, क्योंकि सब पर आपके काम का कुछ ना कुछ कंटेंट मिलता है। और आप विश्वास करिए, WiNNERS के साथ एक बार आप जुड़ेंगे तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस आएंगे, पॉजिटिव चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो एक बार आप जुड़िए, और अगर आप इसकी बहुत सीरियसली सिस्टमेटिक प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपको इसका स्पेशल जो बैच है वो ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए। बाकी सारी डिटेल्स फिर हम आपको बैच में जब आप एनरोल करते हैं तो वहां पे फिर आपको पूरा हम गाइड करते हैं, सारी चीज़ें हम आपको वहां पे बताते ही हैं कि कैसे प्रिपरेशन करनी है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, क्या गलतियां नहीं करनी है, स्टडी कैसे करना है, शेड्यूल कैसे बनाना है, कब कब क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, पहले कैसे कवर करना है, स्पीड कैसे बढ़ाना है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो पढ़ाई के साथ साथ बहुत ज़रूरी होती हैं। ये सब चीज़ें हम आपको बैच में गाइड करते हैं।
तो आज बस इतना ही, इतना ही पे ही रुकते हैं। बाकी अब आप कमेंट करके बताइए कि आप और क्या चाहते हैं, किस चीज को लेकर वीडियो बनाया जाए, इससे रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो वो भी बताइए, उस वीडियो को मैं बनाऊंगा और आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंचाऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और खूब मेहनत करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।